हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड। तो यहाँ से जो है ये सिलेबस में आप लोगों को मैंने बोला था कि खादी तथा ग्रामोद्योग से संबंधित पाठ्यक्रम जो है जो दिया गया है हथकरघा के सिलेबस में, वो मैं कंप्लीट कराऊंगा, मैंने आप लोगों को बोला था। तो इसका जो पांचवा पॉइंट था छत्तीसगढ़ खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड, तो आज हम ये देखने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से पंद्रह नंबर के कुल पंद्रह प्रश्न पूछे जाने हैं, ठीक है। तो इन टॉपिकों में से जो है पंद्रह नंबर के प्रश्न आपसे पूछा जाएगा और लास्ट भाग है ये, इसका चौथा भाग है। तो इसका परिचय और प्रस्तावना, ग्रामोद्योग, मशीनीकरण ये मैं बाद में कराऊंगा, गांधी और खादी ये भी बाद में कराऊंगा, खादी का इतिहास भी आपको बाद में करा दूंगा। ये जो लास्ट पॉइंट है छत्तीसगढ़ खादी ग्रामोद्योग बोर्ड, ये मैं पहले करा दे रहा हूं, तो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले वही एक बात की, अगर अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके सामने जो बेल का आइकन है इसको जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखते हैं सबसे पहले, तो मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि ग्रामोद्योग क्या होता है, ठीक है। देखिए सबसे पहले अगर आप ग्रामोद्योग नहीं समझेंगे तो आप आगे नहीं समझ पाएंगे। तो पहले सबसे पहले जो है पॉइंट है कि ग्रामोद्योग जो है उसको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो ग्रामोद्योग क्या होता है वो समझते हैं। तो गांव के उद्योग धंधे, खेती बाड़ी आदि जो है ग्रामोद्योग के अंतर्गत आते हैं। तो खादी और ग्रामोद्योग, ठीक है, खादी और ग्रामोद्योग संसद के खादी एवं ग्रामोद्योग अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत भारत सरकार द्वारा निर्मित एक वैधानिक निकाय है। यह भारत में खादी और ग्रामोद्योग से संबंधित सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय भारत सरकार जिसके अंतर्गत आने वाली एक शीर्ष संस्था है, जिसका मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण इलाकों में खादी और ग्रामोद्योग की स्थापना और विकास करने के लिए योजना बनाना, ठीक है, प्रचार करना, सुविधा और सहायता प्रदान करना, जिसमें वह आवश्यकता अनुसार ग्रामीण विकास के क्षेत्रों में कार्यरत अन्य एजेंसियों की सहायता भी ले सकती है। यह है ग्रामोद्योग का मतलब। अब देखते हैं छत्तीसगढ़ खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड, ये इसका गठन जो हुआ था वो हुआ था बीस सात दो हजार एक, तो ये आपको डेट याद रखना है। अब देखते हैं परिचय और स्थापना, जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग आपसे पांचवें पॉइंट में पूछा गया है कि इसका परिचय क्या है, ठीक है। तो परिचय के अंतर्गत देखते हैं तो छत्तीसगढ़ खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन छत्तीसगढ़ राज्य में खादी तथा विभिन्न ग्रामोद्योग के विकास के लिए छत्तीसगढ़ शासन की अधिसूचना क्रमांक तीन सौ चौवालीस बटा एक सौ सोलह ग्रामोद्योग दो हजार एक दिनांक बीस सात दो हजार एक द्वारा किया गया है। तो ये डेट आपको क्या करनी है, याद रखना है। इस आदेश के तहत मध्य प्रदेश राज्य में प्रवृत्त खादी तथा ग्रामोद्योग के सभी विधि एवं विधान छत्तीसगढ़ शासन द्वारा अंगीकृत किए गए तथा नवंबर दो हज़ार के प्रथम दिन से ही संपूर्ण छत्तीसगढ़ राज्य में लागू होना माना गया। ये इसका परिचय है, अच्छे से ध्यान दे के थोड़ा इसको पढ़िएगा और डेट जो है बीस सात दो हजार एक इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं ग्रामीण उद्योग।
देखिए, ग्रामीण उद्योग के अंदर में क्या आता है, तो कोई भी उद्योग जो ग्रामीण क्षेत्र के अंदर स्थिर होता है और जहाँ प्रति कारीगर निश्चित मुद्रा निवेश एक लाख रुपए से अधिक नहीं होता है, निश्चित मुद्रा निवेश को आवश्यकता अनुसार भारत की केंद्रीय सरकार द्वारा परिवर्तित किया जाता है। जो ये निश्चित मुद्रा है ना, जिसको एक लाख रुपए जिसमें निवेश के लिए बोला गया है, तो ये केंद्र सरकार द्वारा क्या किया जाता है, परिवर्तित किया जाता है। ग्रामीण उद्योग के अंदर, खादी और ग्रामोद्योग के अंदर देखते हैं तो खादी और ग्रामोद्योग दोनों में ही अत्यधिक श्रम, श्रमिकों की आवश्यकता होती है। औद्योगिकरण के मद्देनजर और लगभग सभी प्रक्रियाओं का मशीनीकरण होने के कारण भारत जैसे श्रम देश के लिए खादी और ग्रामोद्योग की महत्ता और अधिक बढ़ गई है। ठीक है, खादी और ग्रामीण उद्योग का एक नया लाभ यह भी है कि इन्हें स्थापित करने के लिए पूंजी की आवश्यकता नहीं या बिल्कुल कम के बराबर होती है, जो इन्हें ग्रामीण गरीबों के लिए एक आर्थिक रूप से व्यवहार विकल्प बनता है। कम आय एवं क्षेत्रीय और ग्रामीण नगरीय असमानताओं के मद्देनजर भारत के संदर्भ में इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। ठीक है, इसका खादी और ग्रामोद्योग का। इसका देखते हैं उद्देश्य क्या है इसके। जो ये खादी और ग्रामोद्योग है, ये आयोग जो बनाया गया है, तो इसका उद्देश्य क्या है, तो बोर्ड का मूल उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसरों का सृजन करना। सबसे प्रमुख कारण यही है कि बोर्ड का ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसर का सृजन कर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाना, साथ ही विक्रय योग्य वस्तुओं का निर्माण कर विकेंद्रित अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन व ग्रामीण क्षेत्रों में आत्मनिर्भरता की भावना को प्रोत्साहित कर शोषण रहित एवं समतामूलक समाज की रचना का व्यापक उद्देश्य है। तो ये उद्देश्य को भी आपको याद रखना है। इस उद्देश्य को निम्नानुसार वर्गीकृत किया जा सकता है। तो खादी तथा ग्रामोद्योग की स्थापना, विकास एवं संवर्धन में सहयोग एवं आर्थिक सहायता उपलब्ध कराना, खादी तथा ग्रामोद्योग की स्थापना हेतु उद्यमी को प्रोत्साहित करना, खादी तथा ग्रामोद्योग के लिए संयंत्र, मशीनें, उपकरणों का प्रदाय एवं कच्चे माल की आपूर्ति। आयोग के तीन प्रमुख उद्देश्य हैं जो इसके कार्यों को निर्देशित करते हैं, ये इस प्रकार है। सामाजिक उद्देश्य, ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार उपलब्ध कराना। आर्थिक उद्देश्य क्या है, बेचने योग्य सामग्री प्रदान करना। व्यापक जो इसका उद्देश्य है, लोगों को आत्मनिर्भर बनाना तथा एक सुदृढ़ ग्रामीण सामाजिक भावना का निर्माण करना। आयोग के विभिन्न योजना और कार्यक्रमों के क्रियान्वयन और नियंत्रण द्वारा इन उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास करता है। देखिए, ऐसे क्वेश्चन जो है ये थोड़े स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बनेंगे अगर बनेंगे तो, इसलिए ये पूरा का पूरा आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, थोड़ा पढ़ते समय देखते समय उद्देश्यों को ध्यान रखिएगा। ठीक है, उसके बाद देखते हैं प्रमुख कार्य जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो खादी तथा ग्रामोद्योग के सेक्टर के कार्यों का नियोजन एवं उन्नयन करना, खादी तथा ग्रामोद्योग क्षेत्र विक्रय योग्य वस्तुओं का उत्पादन एवं विक्रय करना, औजारों उपकरणों कच्चे माल की व्यवस्था करना, खादी तथा ग्रामोद्योग क्षेत्र में उन्नत तकनीक के उपयोग हेतु अनुसंधान को बढ़ावा देना, खादी तथा ग्रामोद्योग क्षेत्र में तकनीकी प्रशिक्षण की व्यवस्था करना, खादी तथा ग्रामोद्योग में के क्षेत्र में सहकारिता को बढ़ावा देना, खादी तथा ग्रामोद्योग के विकासात्मक कार्यों का क्रियान्वयन करना, जिसमें आर्थिक सहायता उपलब्ध कर व्यक्तियों, संस्थाओं को वितरित करना। ठीक है, तो ये इसके कुछ प्रमुख कार्य हैं, देख के जाइएगा जब भी आपका एग्जाम होगा तो। ठीक है, उसके बाद देखते हैं योजना और कार्यक्रमों का क्रियान्वयन। तो देखिए इसके अंदर बहुत सारी योजनाएं हैं जो कि योजनाएं मैं अगले पार्ट में इसके आपको कराऊंगा। ठीक है, जितनी भी योजनाएं जैसे प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है वो मैं आपको अभी बता दूंगा, परिवार मूलक योजनाएं हैं, मार्मिक मनी योजना है, औजार उपकरण अनुदान योजना है, तो ऐसे बहुत सारे जो योजना है उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा। जैसे जनश्री बीमा योजना है, दीनदयाल हथकरघा प्रोत्साहन योजना है, और भी उन्नत सहायता योजना है, बांस के कलात्मक वस्तुओं का निर्माण है, कौशल उन्नत प्रशिक्षण योजना है, तो ऐसे बहुत सारी योजनाएं जो है वो है, तो वो योजना हम बाद में देखेंगे। तो योजना और कार्यक्रमों को क्रियान्वयन की प्रक्रिया सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय से आरंभ होती है, जो कि इन कार्यक्रमों का प्रशासनिक प्रमुख होता है। मंत्रालय भारतीय केंद्र सरकार से धन प्राप्त करता है और खादी और ग्रामोद्योग से संबंधित कार्यक्रमों और योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए खादी एवं ग्रामोद्योग को पहुंचाता है। ये योजना और कार्यक्रमों का क्रियान्वयन होता है इस प्रकार से। खादी और ग्रामोद्योग आयोग इसके बाद इन धन कोषों का प्रयोग अपने कार्यक्रमों का क्रियान्वयन करने के लिए करता है। आयोग इस काम को प्रत्यक्ष तौर पर अपने 29 राज्य कार्यकालों के कार्यालयों के माध्यम से सीधे खादी और ग्राम संस्थाओं, सहकारी संस्थाओं में निवेश करके या अप्रत्यक्ष तौर पर 33 खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड के माध्यम से करता है, जो कि भारत में राज्य सरकारों द्वारा संबंधित राज्यों में खादी और ग्रामोद्योग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से निर्मित वैधानिक निकाय है। तत्पश्चात खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड खादी और ग्राम संस्थाओं, सहकारी संस्थाओं, व्यवसायियों को धन मुहैया कराता है। वर्तमान में आयोग के विकासात्मक कार्यों का क्रियान्वयन छप्पन सौ पंजीकृत संस्थाओं में तीस हजार एक सौ अड़तीस सहकारी संस्थाओं और करीब 94.8 लाख 85 लाख लोगों के मध्य से किया जा रहा है। क्रियान्वयन और योजना। अब देखते हैं आयोग की योजनाएं और कार्यक्रम। तो मैं एक दो कार्यक्रम अभी आप लोगों को बता रहा हूं, मतलब योजनाएं। इसके बाद बाकी जितनी योजनाएं मैंने बोला वो आपको एक अलग से वीडियो बनाकर बताएंगे, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी योजनाएं हैं, एक ही वीडियो में कवर करना मुश्किल है। ठीक है, तो सारी योजनाएं जैसे महात्मा गांधी बुनकर बीमा योजना है, कर घत घृत योजना है, माटी कला बोर्ड योजना है, मलबरी रेशम विकास एवं विस्तार योजना है, टसर धागाकरण योजना है, बहुत सारे इस प्रकार के कौशल उन्नयन प्रशिक्षण योजना है। तो ऐसे बहुत सारे योजनाएं हैं, तो उन योजनाओं को बाद में करेंगे। अभी कुछ योजनाएं देखते हैं जो प्रमुख है, जैसे कि इसके अंदर है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम। तो ये भाई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है। भारत सरकार खादी और ग्रामोद्योग की प्रायोजित योजना है। इसके अंतर्गत कोई भी ग्रामोद्योग इकाई स्थापित करने के लिए 25 लाख रुपए तक लागत की परियोजनाएं स्वीकार होती है, जिसमें सामान्य वर्ग के पुरुष हितग्राही को 50 तथा शेष अन्य वर्गों तथा महिलाओं को 350 मार्जिन मनी बतौर अनुदान बोर्ड के माध्यम से उपलब्ध कराता है। योजना अनुसार आवेदकों द्वारा सामान्य वर्ग के पुरुष हितग्राहियों को 100 तथा अन्य वर्गों एवं सामान्य वर्ग के महिलाओं हितग्राहियों को 50 विनियोजित करना होता है। इस तरह मात्र 650 बैंक ऋण होता है, जिसे सात वर्षों में आसान किस्तों से ब्याज सहित वापस करना होता है। ठीक है, तो ये कोई उतना इंपॉर्टेंट नहीं था। अब यहाँ से देखते हैं परिवार मूलक योजना। यह योजना राज्य सरकार द्वारा प्रायोजित योजना तथा इसके अंतर्गत एक लाख रुपए तक की लागत की छोटी इकाइयों स्थापित कराई जाती है, जिससे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग तथा सामान्य वर्ग के गरीब रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले हितग्राहियों का लाभान्वित कराया जाता है। इसके तहत 500 से अधिकतम रुपए तेरह हजार पांच सौ बतौर अनुदान प्राप्त किया जाता है। उसके बाद कारीगर प्रशिक्षण। ग्रामीण क्षेत्रों को युवक युवतियों को विभिन्न ट्रेडों में विभाग द्वारा प्रशिक्षण उपलब्ध कराया जाता है, जिससे प्रशिक्षित युवक युवतियों को स्वरोजगार करने के लिए मदद मिलता है। ठीक है, जैसे कि कारीगर कारीगर प्रशिक्षण होता है, उसमें क्या होता है, ट्रेड अलग अलग होते हैं, उसके अंदर बहुत सारे युवक युवतियों को सिखाया जाता है और स्व स्वरोजगार के लिए प्रेरित किया जाता है, जिससे बैंक भी आसानी से ऋण स्वीकृति प्रदान करता है। प्रशिक्षण ऐसा विषय है जिससे संबंधित ट्रेड के साथ साथ व्यवसाय हेतु कच्चे माल, विपणन एवं वित्तीय व्यवस्था के संबंध में व्यवहारिक ज्ञान कराया जाता है। तो ये आता है कारीगर प्रशिक्षण के अंदर, ये परिवार मूलक योजना है। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना के बारे में और भी देखते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आ जाता है मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना। ठीक है, तो सरकार द्वारा, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा 15 अगस्त को मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना नाम की एक योजना शुरू करने जा रही है, मतलब कर चुकी है। इस योजना का उद्देश्य राज्य के युवाओं।